तादा कबरों के लिए हमारे आराजी योटुब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए अकुला शहर को दो भागों में विभाजित कर भहने वाली मोर्ना नदी में भीशन बाड़ा गई जिसके कारण मोर्ना नदी को कई सालों के बाद फिर से पुराना वैभव राप्त हो गया भीशन बाड़ के कारण नदी की सारी जलकुम्बी और गंदगी पूरी तरह से साफ हो गई बुद्वार की राज से गुरुवार की सुबह तक अकुला शहर सेत जिले में मुसलाधार बारिश हुई इस आपत की बारिश ने कहर बरपाया है अकुला शहर को दो भागों में विभाजित कर भहने वाली मुईर वर्णा अर्थात मोर्ना नदी अपने पूरे उफान पर हो गई है इस नदी में जलकुम्बी ने अपना सामराज इस्तापित कर लिया था जिसके कारण इस नदी को बड़े नाले का सोरूप राप्त हो गया था परन्तु बुधवार की शाम से शहर सहित जिले में हुई मुस्लाधार बारिश के कारण मोर्ना नदी में भीशन बाण आ गई है जिसके कारण इस नदी को अपना पुराना वैभव राप्त हो गया है भीशन बाल के कारण मोर्ना नदी में अपना डेरा जमाय बैठी जलकुम्बी पूरी तरह से साफ हो गई है और नदी को पुराना वैभव राप्त हो गया है नदी का पात्र फिर से पानी से पूरी तरह से भर गया है बुधवार की राधभर और गुरवार की सुबह तक हुई तेज बारिश के कारण मोर्ना नदी पानी से लबालब हो गई है जिसके वज़े से जिदर नजर दवड़ाओ उदर तक मोना नदी में पानी ही पानी नजर आ रहा है एक परकार से प्रकृती ने इस नदी की सारी गंदगी साप कर दी है और फिर से एक बार नदी को अपना प्रकृतिक स्वरूप राप्त हो गया है जो काम महानगर पाली का प्रशासन को करना चाहिए था वो काम प्रकृती ने कर दिया है मोना नदी में भीशन बार आने के कारण गुरुवार की सुबह से ही नागरिकों ने नदी परिसर में भिड की थी मोरना नदी से बाल के कारण पूरी जलकुम भी बह गई है जिसके कारण मोरना नदी का पात्र काफी बड़ा और साफ दिखाई दे रहा है भविश्य में भी यह नदी अपने प्राकुरूतिक स्वरूप में रहे इसके लिए प्रयास करने की जरूत आ गई है